आप कितने आश्वस्त हैं पार्टी आपको टिकट देगी?
मैं समझता हूँ कि जब पार्टी का टिकट का जो पैनल बनेगा उसमें सबसे ऊपर नाम मेरा जरूर रहेगा।
बहुत जरूर आएगा। ये दोस्तों, मैं राजीव बंसल हांसी की आवाज़ से आप देख रहे हैं हांसी की आवाज़। मेहरबान दोस्तों, आपको जैसे ही मालूम है कि नगर परिषद का कार्यकाल समाप्ति की ओर है और नगर परिषद के चेयरमैन का चुनाव सीधे होना है और काउंटडाउन शुरू हो गया है। ऐसे में शहर के अंदर हलचल मची हुई है, कौन-कौन पार्षद मैदान में आते हैं और ख़ासकर चेयरमैन का चुनाव के लिए किन-किन कैंडिडेट अब कैंडिडेचर डिक्लेयर कर रहे हैं, क्योंकि नगर परिषद का चेयरमैन एक बहुत बड़ा दायित्व होता है उसका। आज हमारे बीच एक ऐसी शख्सियत हैं जिन्हें मैं कहूं कि युवा भाजपा नेता हैं और पूर्व में ये मंडल प्रधान रहे और पूर्व पार्षद भी रहे हैं नगर परिषद के। सारी बारीकियों से जानते हैं कि नगर परिषद में क्या कार्य प्रणाली होती है। वर्तमान में भाजपा भाजपा के विधानसभा परिषद के ये निगरानी कमेटी के चेयरमैन भी हैं और ग्रीवेंस कमेटी के मेंबर भी हैं। आप हैं आदरणीय मेरे छोटे भाई प्रवीण बंसल जी, जो हमेशा यंग रहते हैं, चेहरे पे जिनकी मुस्कुराहट रहती है। आइए इन्हीं से जानते हैं कि इनकी क्या मंशा है चेयरमैन के चुनाव को लेकर, जो सरगर्मियां तेज हुई हैं।
सबसे पहले तो मैं आपका धन्यवाद करता हूँ राजीव जी कि आपने आज एक ऐसे विषय को लेकर के मेरे से बातचीत करने का लिए एक अवसर दिया कि जो आज न केवल अपने जो समय है उसमें सरगर्मी भी है और हमारा पसंदीदा विषय भी है, क्योंकि मैं राजनीतिक क्षेत्र का कार्यकर्ता हूँ और राजनीति से सीधी सीधी जुड़ी हुई है, सीधी सीधी जुड़ी हुई है।
हम्म। हमने आपका प्रोफाइल पढ़ा है आपका।
भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता होने के नाते मैं केवल इतना कहना चाहता हूँ कि आज जिस प्रकार से पूरे देश के अंदर भारतीय जनता पार्टी के ऊपर जिस प्रकार से जनता विश्वास दिखा रही है, उसी तरह से प्रत्येक चुनाव हमारे लिए पहले भी और आज भी त्यौहार की तरह ही है।
हम्म।
अब ये सीधे जी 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 मैं लड़ने का जो निर्णय है ये तो पार्टी ने लेना है।
सिंबल पे लड़ेंगे आप, भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट। हम्म।
हम तो हर वक्त तैयार रहते हैं। भारतीय जनता पार्टी के अनेकों कार्यकर्ता जिम्मेवारी को उठाने में सक्षम भी है और उठाने के लिए तैयार भी है।
हम्म।
मैं भी उन
प्रवीण प्रवीण बंसल जी कितना मन रखते हैं नगर परिषद के चेयरमैन का? पार्षद तो आप रह चुके हैं यहाँ, नगर परिषद का रिप्रेजेंट भी कर चुके हैं। चेयरमैन का चुनाव लड़ने का कितनी मंशा रखते हैं?
राजनीतिक कार्यकर्ता होने के नाते मेरा उतना ही मन है जितना सभी राजनीतिक कार्यकर्ताओं का चेयरमैन बनने का होता है।
अच्छा।
और डिपेंड इस बात पे करता है कि पार्टी मेरे को जिम्मेवारी का निर्वहन करने के लिए कहती कब है। मैं अपनी तरफ से इस चेयरमैन का जो चुनाव होने जा रहा है उसके लिए पूर्ण रूप से अगर तैयार हूँ जिम्मेवारी का निर्वहन करने के लिए, जैसे पार्टी का आदेश मिलेगा जो भी कार्य इस काम काम करने के लिए तो होगा वो तत्परता से करेंगे।
हम्म। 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 प्रवीण जी, आप हमें एक और बताएं कि ये जो टिकट है चेयरमैन की, इसका ऑर्गेनाइजेशन फैसला करेगी या वर्तमान जो भाजपा के विधायक हैं वो फैसला करते हैं?
नहीं, ऑर्गेनाइजेशन ही फैसला करेगी, विधायक उसका भी पार्ट है, विधायक की राय महत्वपूर्ण है, क्योंकि अल्टीमेटली तो स्थानीय स्तर पर जो हमारा कार्य है, पार्टी की तरफ़ से भी, राजनीतिक क्षेत्र की तरफ़ से भी और आप कहें कि विधायक की तरफ़ से भी वही देखते हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म,
तो निश्चित तौर से उनके कोऑर्डिनेशन के बिना, उनकी इच्छा के बिना कोई भी फैसला अन्यथा होना बड़ा मुश्किल काम है। लेकिन वो पार्टी ही तय करेगी पार्टी क्या पॉलिसी निर्धारित करती है, उन पॉलिसी के अंदर कौन कौन कार्यकर्ता उसमें फिट बैठता है।
हम्म,
कि जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, अनेकों कार्यकर्ता हैं जो इसकी जिम्मेवारी को निर्वहन करने में सक्षम है।
हम्म, हम्म, हम्म।
पार्टी किस समीकरण के तहत, क्योंकि सब प्रकार की राजनीतिक व्यवस्था पूरे प्रदेश की देखनी होती है पार्टी को, और मैं समझता हूँ कि मैंने, मेरे को मौका मिला है कई प्रकार के अन्य चुनाव में जाने का और पार्टी की नीति निर्धारण को पिछले अट्ठाईस वर्ष से मैं संगठन से जुड़ा हुआ हूँ, उसको समझने में क्योंकि एक नीति निर्धारित होती है, उस नीति निर्धारण में जो भी कार्यकर्ता उसमें सक्षम पाएगा उसको पार्टी आगे करेगी और हम सब कार्यकर्ता मिलकर उसको जिताने का काम करेंगे।
मेरा मेरा अगला प्रश्न सीधे है। विधायक महोदय किसी भी धार्मिक फ़ंक्शन के अंदर एक पर्टिकुलर व्यक्ति का नाम लेते हैं, वो आपको भी मालूम होगा, मुझे भी मालूम है, आप नहीं बता पा रहे तो मैं बता दूँगा कि मदन गोपाल सेठी जो एक बहुत भरकम, बहुत सामाजिक, बहुत सबको जनता इसे चाहती है और उसको बहुत यानी कि इसकी बारे में बड़ाई भी करते हैं और जनता इसे अवश्य इसको चेयरमैन बनाएगी, ऐसे विधायक महोदय बोलते हैं। तो क्या विधायक महोदय ने मन बना लिया है कि अपनी राय प्रकट कर दी है? संगठन तो अपनी अलग राय रखेगा।
उन्होंने मदन मोहन जी के बारे में राय रख रखी रखी है सेठी जी रखी है उन्होंने, और कल वो एक कार्यक्रम था उन्होंने अपनी राय रखी है।
मदन मोहन रखी है ना, इस इत्तेफाक रखते हैं मेरी बात।
लेकिन मैंने आपको जैसे पहले ही बताया, भारतीय जनता पार्टी में अनेकों कार्यकर्ता हैं, उनमें मदन मोहन जी भी है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो उन्होंने विधायक जी ने बताया कि मदन मोहन जी सक्षम उम्मीदवार है, जीत सकते हैं।
मदन मोहन जी की आप यानी कि बेसिक आप जानते हैं कि उन्होंने यानी कि वो भारतीय जनता पार्टी की बेसिक पर्ची भी कटवाई हुई है, नहीं हुई है?
नहीं, मदन मोहन जी हमारे कार्यकर्ता विधानसभा में वो हमारे साथ थे और हमारा को जो विधायक का जो अभियान था, हाँ, वो उन्होंने सारा भारतीय जनता पार्टी के तौर पे कार्यकर्ता के तौर पे काम किया है।
अच्छा अच्छा, मेंबर हैं वो भारतीय जनता।
और मैं इसीलिए आपको कह रहा हूँ कि मैं ही नहीं, अनेकों कार्यकर्ता, एक दो नहीं, अनेकों कार्यकर्ता इस जिम्मेवारी को उठाने के लिए सक्षम है।
हम्म।
लेकिन पार्टी का निर्धारण जो पार्टी की जो बनेगी हमारा, अभी वो बॉडी नहीं बनी है, जब वो उसकी कमेटी बनेगी, वो कमेटी निर्णय करेगी, सर्वे करवाएगी, बेसिक नीति के तौर पे निर्णय लेगी, और निर्णयों में जो भी उम्मीदवार सक्षम बैठेगा, जो
मैं मैं कोई डिबेट नहीं कर रहा आपसे। विधायक महोदय अपनी मंशा किसी के प्रति ज़ाहिर कर दें, उसमें एक विधायक की भी राय ली जाती है। विधायक महोदय ने अपनी राय प्रकट कर दी है, अब संगठन को सोचना है कि उसको टिकट दो।
नहीं नहीं आपको है ना इसको इस परिप्रेक्ष्य में नहीं लेना चाहिए कि विधायक मोदी ने अपनी राय प्रकट कर दिया है।
हाँ
आपको पूरा सेंटेंस पर इस परिप्रेक्ष्य में लेना चाहिए कि विधायक जी ने मदन मोहन जी के बारे में अपनी राय प्रकट कर दी है कि मदन मोहन जी सामाजिक आदमी है और वे चुनाव जीतने में सक्षम है, उन्होंने अपनी ये राय प्रकट की है।
हाँ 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 सक्षम है।
ये मैं भी कह रहा हूँ कि हमारे पास अनेकों ऐसे कार्यकर्ता हैं।
सर आप जहाँ भी चुनाव देखेंगे जातीय समीकरण देखा जाता है। इस बात से यानी कि आप नहीं मुझसे इत्तेफाक ज़रूर करेंगे, इसको अलग भी नहीं रखेंगे।
जी।
और विनिंगबिलिटी देखी जाती है, तो आप अपने अंदर कितनी विनिंगबिलिटी देखते हैं?
जी जी।
जी।
जो भी कमल का फूल हाथ में लेकर के आएगा वो निसंदेह एक तरफा भारतीय जनता पार्टी का कोई यहाँ से जीत दिलाने का काम करेगा और इस नगर परिषद का अगला चेयरमैन कमल के फूल का आने वाला है।
आप जैसा डाउन टू अर्थ कार्यकर्ता भाजपा का, विभिन्न पदों पर भी आपने शोभायमान किया है।
जी।
चुनाव में पैसा बहुत खर्च होता है, बहुत दाम दंड भेद सब कुछ चलते हैं, तो आप अपने आप में इसे कहाँ खड़ा पाते हैं?
देखो, मेरा ये अनुभव रहा है चुनाव में, जिस प्रकार का व्यक्तिगत होता है उसी प्रकार के खर्चे पर्चे चर्चे होते हैं।
हाँ। अच्छा, क्योंकि आप तो पार्षद रहे हैं।
जी, जब मैं पार्षद बना था, आप सब लोग गवाह है, मेरे पास दस हज़ार रुपये भी नहीं थे और मेरा वो वार्ड मेरे जब 2005 के चुनाव से पहले 2000 में जब चुनाव लड़ा गया था तो आप सबको पता है कि अपार पैसा उसके अंदर खर्च हुआ था।
हम्म। हम्म हम्म
तो मेरे जैसा कार्यकर्ता तो चुनाव लड़ने की सोच भी नहीं सकता था, लेकिन उसके बावजूद मेरे जो साथी है, मेरे जो वार्ड के लोग थे, उन्होंने पता नहीं मेरे में ऐसा क्या देखा, उन्होंने मेरे को कन्विंस किया और मैंने उस समय जो आज आप बात कह रहे हो, मैंने उनको कही थी ये बात।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने मेरे को एक ही बात कहा था, भाई साहब आपका काम तो केवल पर्चा भर के आने का है, जिताने का बनाने का काम तो हमारा है।
अच्छा।
तो जिस भी प्रकार का व्यक्ति तो खड़ा होता है, क्योंकि समाज है ना बड़ा जागरूक है, हमारा लोकतंत्र दिन प्रतिदिन परिपक्व होता जा रहा है।
हम्म हम्म। हम्म।
उन्हें पता है कि किस व्यक्ति से आपको क्या लेना है, किस व्यक्ति को आपको क्या देना है।
हम्म। हाँ,
जिस आदमी से पैसा मिल सकता है तो निश्चित तौर से वो पैसा खर्च करता है, तो उनको सुझाव पैसे खर्च करने वाले मिलते हैं। जो लोग पैसे खर्च नहीं कर पाते, जिनकी सेवा भाव होती है, जिनका कोई अन्य क्षेत्र होता है, उनकी और क्वालिटी होती है, तो उनकी उन क्वालिटी के आधार पर वोट मिलता है।
मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे सीधा है, आप चेयरमैन की टिकट ले आते हैं और बीजेपी की लेके आते हैं, ग्रांट लगाना, ग्रांट का इस्तेमाल करना, यानी कि पूर्व में भी आपने देखा होगा कि पूर्व में, पहले तो पूर्व की जानता हूँ कि पूर्व में ग्रांट का कितना बढ़िया यूटिलाइजेशन हुआ है, ये आप बताइए हमें ज़रा, खुद बताइए, अगर निष्पक्ष होके बताइएगा मुझे।
जी।
बहुत ग्रांट आई है, सौ करोड़ की आई है, क्या लगता है आपको शहर में कि सौ के सौ करोड़ की ग्रांट प्रॉपर ढंग से यूटिलाइज हुआ है?
आपके इसमें दो प्रश्न है। एक प्रश्न तो है आपका कि मैं टिकट ले आता हूँ।
हाँ।
मैं एक बार दोबारा बता रहा हूँ आपको, मैं टिकट नहीं ला रहा, पार्टी टिकट दे रही है।
अच्छा।
पार्टी में टिकट कभी कोई लेकर के आ नहीं आ सकता।
आप कितने आशावान हैं पार्टी से, आप कितने आश्वस्त हैं पार्टी आपको टिकट देगी?
मैं समझता हूँ कि जब पार्टी का टिकट का जो पैनल बनेगा उसमें सबसे ऊपर नाम मेरा जरूर रहेगा।
बहुत जरूर आएगा ये तो। अब मुझे बताइए कि यूटिलाइजेशन ग्रांट का कैसे होता है नगर परिषद के अंदर, क्योंकि पिछले चेयरमैन ने तो दो दो एमएलए झेले हैं, दो दो एमएलए झेले नहीं, मैं कह सकता कि दो दो एमएलए के साथ उन्होंने काम किया है।
जब से
सॉरी।
जी जी जी, चलिए आपने खुद दुरुस्त किया।
हम्म। हम्म।
तो मैं तो केवल इतना कहना चाहता हूँ कि जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार हरियाणा में बनी है और उसके बाद जब से चुनाव हुआ है, जब से हमारा हमने दिल खोल करके हमारी सरकार ने प्रत्येक नगर परिषद को सबका साथ सबका विकास की नीति के तहत पैसा दिया और ग्रांट दिया है।
हम्म। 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 हम्म।
और आज हम जहाँ खड़े हैं, आप ये देख रहे हैं इसके क्या हालात हो गए थे, ये कितना सुंदर वातावरण यहाँ का बना है, शायद उसी ग्रांट का एक परिणाम है।
दूसरी व्यवस्था जो ग्रांट में मैं मैं दूसरे, मैं साल को आपको सिलसिलेवार तीन चार जो मुख्य काम कमेटी के रहते हैं, मैं उसके विषय में आपके सामने में एक बार बात रखूँगा।
शहर भी इतना ही सुंदर नज़र आ रहा है क्या?
दूसरी बात है, जो मुख्य काम शहर का होता है, जो नगर परिषद के जिम्मे होता है, जो सीधा सीधा जनता से जुड़े होता है, वो होता है एक तो स्ट्रीट लाइट का और एक सफ़ाई का।
हम्म। हम्म।
तीसरा काम होता है रेगुलर डेवलपमेंट का, वो चलता रहता है।
हम्म।
रेगुलर डेवलपमेंट के नाम पे सड़कें बनना, गलियाँ बनना, डिवाइडर्स बनना, उनकी संभाल रखना, या इसके अलावा एक नगर परिषद ज़ाहिर छोटे कामों से जो जुड़ी होती है, उसमें एक हाउस टैक्स का रिकॉर्ड है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाउस टैक्स का रिकॉर्ड होने के चलते सभी लोग उससे डायरेक्ट जुड़े हुए हैं, क्योंकि कई मामलों में वो टेक्निकल रूप से काम आता है।
हम्म। हम्म।
ये तीन चार मुख्य मुख्य कमेटी के काम हैं।
हम्म।
और ये सीधे सीधे ग्रांट से काम जो जुड़े हुए हैं वो है मेंटेनेंस के और रोड के डेवलपमेंट्स के, जो जो कि आपका पर्सन है।
हम्म। हम्म।
और माननीय मुख्यमंत्री जी ने दिल खोल करके सभी को ये ग्रांट उपलब्ध करवाई है।
हम्म।
जो भी आपने लिख करके भेज दिया आपकी डिमांड के तौर पे, वही सर मुख्यमंत्री जी ने मंजूर किया है।
मंजूर किया। ये बात मैं भी तुम्हें, मेरा प्रश्न ये है कि ये यूटिलाइजेशन सही हुआ है क्या?
और इसी का परिणाम है, इसी का परिणाम है, इसी का परिणाम है, इसी का परिणाम है, इसी का परिणाम है कि बरसों से जो सड़कें Hansi के अंदर नहीं बनी थी उनको बनाने का काम नगर परिषद ने किया।
स्ट्रीट लाइट बड़ा
एक पहले मैं एक बार सड़क की बात पूरी कर लूँ, मैं आपको स्ट्रीट लाइट की भी बताऊंगा।
हाँ
नगर परिषद ने वो काम पूरा करने का काम किया।
हाँ, लंबा हो जाएगा फिर।
बरसों से बाट जो रहा था रेलवे स्टेशन रोड, आप गवाह हैं, हमने उसको बनाने का सुंदर तरीके से बनाने का, चौड़े करने का काम भी उसका किया।
अच्छा हाँ।
बरसों से बाट जो रहा था हमारा भगत सिंह रोड, आप उसके गवाह हैं, हमने उसको बनाने का काम किया।
हम्म।
इसी प्रकार से अन्य रोड भी बहुत अच्छे तरीके से शहर में बने और ऐसी ऐसी गलियाँ बनी और ऐसी ऐसी गलियाँ बनी जिनका कभी किसी ने सूद ही नहीं ली थी।
स्ट्रीट लाइट का तो बड़ा शोर शराबा रहा है और आज भी हम अगर अमटी झील पार्क देखें तो वहाँ आपने भी देखा होगा क्या हाल है?
नहीं, अमटी झील और लाइट दोनों अलग अलग विषय है।
हाँ, तो दोनों के बारे में बस नटशेल में बता दीजिए।
मैं मैं हाँ हाँ मैं मैं बता देता हूँ, आपके क्वेश्चन के अंदर उसका जवाब छुपा हुआ है।
हम्म।
आपने कहा कि स्ट्रीट लाइट का जो बहुत बड़ा शोर मचा था, मैं समझता हूँ कि शोर भी जब मचता जब काम होता है।
हम्म।
जब इतनी लाइटें लगी तभी तो शोर हुआ ना, पहले तो देखी नहीं थी शहर ने इस प्रकार की कोई लाइटें, इतने चौक, इतने डिवाइडर बन सकते हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म।
हमने जीटी रोड के ऊपर आपने देखा होगा कितनी बुरी हालात थी, वहाँ दूर तक उसका डिवाइडर लगाने का काम, उसकी लाइटिंग करने का काम, उसको ठीक करने का काम,
पिछले जो कार्यकाल को कितना एवोल्यूशन करके मूल्यांकन करके क्या बढ़िया रहा कार्यकाल?
अच्छा कार्य कर रहा।
अच्छा रहा। और आपकी आगामी योजना क्या है अगर चेयरमैन बने तो? उन्होंने तो सौ करोड़ लगा दिया पैसा और शहर को चमका दिया आपका तो।
नहीं, रुपए लगाने वाला काम जो है वो रुपए का होता है, लेकिन हम मैं जो समझता हूँ क्योंकि काम करना ना एक रूटीन प्रक्रिया है।
हम्म, हम्म,
आप जितना काम कर दोगे तो लोगों की उतनी ज़्यादा आपकी डिमांड्स आती है और करने का काम करता है।
हम्म, हम्म,
जब अगर परमात्मा ने मौका दिया, पार्टी ने मुझे अवसर दिया और मैं कमल का फूल लेकर के चेयरमैन के तौर पर अगर यहाँ पे आया और जनता ने मुझे, मैं निश्चित तौर से मुझे लगता है कि कमल का फूल आने के बाद वो मुझे चुन लेगी, और अगर मैं चुना गया तो प्राथमिक कार्य जैसा कि विधायक जी ने भी कहा है, इस शहर को स्वस्थ और सुंदर बनाना मेरा लक्ष्य रहेगा।
हम्म, ये तो सभी बहुत
स्वस्थ और सुंदर।
और आपने कहा कि मैं बहुत अस्वस्थ हूँ और अगर बाय द वे कांग्रेस आपके साथ आती है तो एंटी इनकम्बेंसी आपके आड़े हाथ नहीं आएगी क्या कभी?
कांग्रेस हमारे साथ आती है, उसका स्वागत है।
नहीं, कांग्रेस आपके सामने आती है, फ्रंट में।
हमारे सामने आती है तो नहीं, कांग्रेस का अस्तित्व नहीं है, अस्तित्व ही नहीं है।
हाँ अच्छा।
कांग्रेस को लोग नकार चुके हैं, वो एक ऐसी ऐसे लोगों के नेतृत्व के में काम कर रही है जिसका अपना खुद का कोई अस्तित्व नहीं है।
बीजेपी में यानी कि सबसे ऊपर आपने बताया कि मेरा लिस्ट में नाम होगा और बहुत अस्वस्थ हैं अगर संगठन देगा। ये ये बिल्कुल दुरुस्त बात कही ना आपने, यही कही है?
जी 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 मैं समझता हूँ कि जब पैनल की बात आगी आएगी, जब कोई
हाँ हाँ, फिलहाल यानी कि वर्तमान चेयरमैन को आप सेंट परसेंट नंबर देते हैं?
नहीं, साठ परसेंट तो कभी किसी को नहीं मिलता।
नहीं, कितने देते हैं आप बता दो,
जितनी भी कमियाँ उनकी रही है हम आगामी कार्यकाल में पूरी कर देंगे।
जितनी भी कमी रही है। ये थे प्रवीण बंसल जी, बहुत यानी कि संयत बोलते हैं और बहुत अच्छा बोलते हैं, हमसे भी कहीं अच्छा बोलते हैं। और इन्होंने कहा कि मैं टिकट के लिए बिल्कुल अस्वस्थ हूँ और जब भी यानी कि टिकट की लाइन में अगर उसकी लिस्ट में नाम आएगा तो प्रवीण बंसल का सबसे ऊपर नाम होगा। विधायक महोदय तो सबकी बड़ाई करते हैं, जैसे मदन गोपाल सेठी जी की भी की है, तो कहीं फंक्शन में होंगे तो प्रवीण बंसल जी को भी थपकी लगा देंगे। देखते हैं कि भी चेयरमैन की टिकट किसको मिलती है और कमल का फूल हांसी के अंदर कौन खिलाता है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। अब हवाएं ही करेंगी रोशनी का फैसला, जिस दिए में जान होगी वो दिया जल जाएगा। साहब कौन टिकट लेके आता है, हमारा तो यही है कि जो भी आए हमारे चैनल पे तो अस्वस्थ होके आए और शहर की बहबूदी के काम ले। नमस्कार प्रवीण जी, आप हमारे फिर यानी कि चैनल पर आए, अक्सर गुलजार करते रहते हैं। Many many compliments to you also.
बहुत बहुत धन्यवाद।